देश में अगले साल कई राज्यों में विधानसभा के चुनाव होने हैं, लेकिन bjp का खासा फोकस केवल उत्तर प्रदेश पर है। पार्टी यहां अपनी सत्ता को बरकरार रखने की पूरी कोशिश कर रही है, इसीलिए दिल्ली से लेकर उत्तर प्रदेश तक बैठकों का दौर जारी है। इस मंथन से नेताओं की धड़कनें बढ़ गई हैं, क्योंकि चुनाव से पहले यूपी के नेताओं का रिपोर्ट कार्ड बन रहा है, जिसके आधार पर ही टिकट का बंटवारा होगा। देश की सियासत में उत्तर प्रदेश खासा महत्व रखता है, क्योंकि दिल्ली का रास्ता यूपी की राजनीति से होकर ही गुजरता है, इसीलिए सभी राजनीतिक दल यूपी पर खास फोकस करते हैं। और अब तो अगले साल देश के सबसे बड़े राज्य में विधानसभा चुनाव होने हैं, इसीलिए पार्टियों ने अपनी सक्रियता बढ़ानी शुरू कर दी है। जहां सपा से लेकर बसपा और कांग्रेस अपनी नींव मजबूत कर रहे हैं, तो वहीं bjp अपनी सत्ता को बचाने की जद्दोजहद में जुटी है। इस कोशिश को कामयाब बनाने के लिए वो चेहरों की तलाश कर रही है। इसीलिए bjp के केंद्रीय नेतृत्व ने सीएम yogi adityanath के विधायकों का परफॉर्मेंस रिपोर्ट तैयार करने का फैसला लिया है। यही नहीं, विधानसभा चुनावों में विधायकों के परफॉर्मेंस की रिपोर्ट पर ही उनका भविष्य तय होगा। साफ है कि परफॉर्मेंस रिपोर्ट के जरिए पार्टी विधानसभा चुनाव में टिकट के बंटवारे पर फोकस करेगी। सूत्रों की माने तो bjp यूपी में संगठन के जरिए बूथ लेवल से लेकर जिला लेवल तक हर विधायक की परफॉर्मेंस रिपोर्ट लेगी। विधायकों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट केवल संगठन के फीडबैक पर नहीं बनाई जाएगी, बल्कि पार्टी उसके लिए प्राइवेट एजेंसियों की भी मदद लेगी। पार्टी संगठन के फीडबैक और स्वतंत्र एजेंसी की रिपोर्ट के आधार पर विधायकों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट तैयार होगी। माना जा रहा है कि पार्टी ने तय किया है कि मौजूदा विधायकों की परफॉर्मेंस रिपोर्ट को तीन श्रेणियों में रखा जाएगा, जबकि ये तीन श्रेणियां हैं एक्सीलेंट, गुड और एवरेज। इन श्रेणियों के आधार पर नेताओं को आंका जाएगा और फिर टिकट का बंटवारा किया जाएगा। इस रिपोर्ट कार्ड को लेकर ही नेताओं की टेंशन बढ़ती जा रही है, क्योंकि खराब परफॉर्मेंस वाले नेताओं का टिकट कटना तय है। ऐसे में कई दिग्गजों पर भी गाज गिर सकती है। dblive ki report.